आज की खबरे इस प्रकार हैं अपने मुल्क के अमन्चैन के लिए अल्ला से दुआ मांगी नमाज पढ़ने के बाद लोगों ने गले मिलकर एक दूसरे को ईद की मुबारक बाद दी वही छोटी छोटी बच्चीयों ने एक दूसरे को गले मिलकर मुबारक बाद दी मस्जिद के अगल बगल मेले जैसा द्रिस्यत देखा गया मेले में मिठाई गुबारे उम्खिलोने की दुकान को सजाया गया था खबर 365 न्यूज के लिए उद्वा परखंड से आतिफ आलम की रिपोर्ट ताजा और अबडेट न्यूज के लिए देखते रहिए खबर 365 न्यूज और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें